नमस्कार दोस्तों, StudyIQ में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सो, फ्रांस में एक नया बिल प्रपोज किया जा रहा है जिसके तहत रेडिकलिज्म इन islam को टारगेट करने की कोशिश की जाएगी। नाउ इस वीडियो में हम बात करेंगे कि what is the reason कि ऐसा बिल फ्रांस में लाने की ज़रूरत पड़ रही है, क्या स्तर है रेडिकलिज्म का, कट्टरपंथी का फ्रांस में जो फिलहाल फ्रांस को फेस करना पड़ रहा है। And finally we will also talk about कि यहाँ पर फ्रांस को किन किन चीज़ों का ध्यान रखना होगा बिफोर दे मूव फॉरवर्ड ताकि ये बिल जो है ये कानून में तब्दील हो सके। चलिए स्टार्ट करते हैं मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। इस लेक्चर की पीडीएफ को आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं मेरे टेलीग्राम चैनल से जिसका नाम है अनिरुद्ध सर। इसके अलावा सोशल मीडिया पे भी आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। StudyIQ की ऐप को आप लोग गूगल के प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। इस ऐप पे हमने आपकी यूपीएससी की तैयारी को आसान करने के लिए एक कोर्स लॉन्च किया है that goes by the name of past year prelims discussion course. इस कोर्स से काफ़ी सारे एस्पिरेंट्स को ऑलरेडी मदद मिल चुकी है। ऑल्सो रिमेंबर, इसमें हमने पिछले 10 साल के पेपर्स को सब्जेक्ट वाइज एनालाइज किया है, सब्जेक्ट वाइज किया है, नॉट ईयर वाइज। सो अगर आप तैयारी कर रहे हैं इस कोर्स को ज़रूर बाय कीजिए। All right, so as you can see the Wall Street Journal का ये बहुत ही बेहतरीन आर्टिकल है जो कि एग्जैक्टली पूरी डिटेल में विश्लेषण करता है इस पूरे नए कानून का जो कि यहाँ पे फ्रांस के प्रेसिडेंट इमैनुअल मैक्रॉन ने जिसको प्रपोज किया है। देखते हैं यहाँ पे एग्जैक्टली है क्या। सो, सबसे पहले तो ये वाला जो बिल है इसका प्रपोजल है अगले साल के लिए। सो, जैसे ही 2021 स्टार्ट होगा इस बिल को वहाँ की पार्लियामेंट में टेबल किया जाएगा, राइट। एंड इस बिल का जो मेन ऑब्जेक्टिव है that is that they want to target radical Islam, यानी कि islam में जो कट्टरपंथी islam है उस पर्टिकुलर सेगमेंट को ये टारगेट करना चाहते हैं, ठीक है। और यहाँ पर islamic separatism यानी कि islam में जो अलगाववाद है उसको भी ये आउटलॉ डिक्लेयर करना चाहते हैं। और यहाँ पर फ्रांस का ये मानना है कई सारी कम्युनिटीज ऐसी बन चुकी हैं फ्रांस में जहाँ पर धार्मिक कानून जो हैं वो नागरिक कानूनों के ऊपर भी एक तरीके से वरीयता ले रहे हैं। So religious laws are taking precedence over the civil laws, जो कि काफ़ी बड़ा कंसर्न बन चुका है फ्रांस के लिए, राइट। सो इसके जो मेन ऑब्जेक्टिव्स हैं कुल मिला के तीन है। जब मिस्टर मैक्रॉन ने यहाँ पे अपनी स्पीच सुनाई तो उन्होंने कहा कि इस पर्टिकुलर कानून के थ्रू हम तीन चीज़ों पे ध्यान रखने वाले हैं। सबसे पहले we want to shut down ऐसी एसोसिएशंस, ऐसे स्कूल्स जहाँ पे बच्चों को इंडोक्ट्रिनेट किया जाता है, यानी कि बच्चों को रेडिकलिज्म के तहत इंडोक्ट्रिनेट किया जाता है, ऐसे संघों को और ऐसे स्कूलों को हम यहाँ पे उनके ऊपर ताला लगाएंगे, ठीक है। दूसरी चीज़, हम यहाँ पे ऐसी रिलीजियस ऑर्गेनाइजेशंस इन फ्रांस जो कि हमें लगता है कहीं ना कहीं रेडिकलिज्म से संबंध रखती हैं, उनको लेकर जो भी फॉरेन इन्वेस्टमेंट आ रही है उनके ऊपर निगरानी रखी जाएगी। एंड थर्ड, ऐसा करने से जो पर्टिकुलर ऐसे सबअर्ब्स के एरिया हैं, यहाँ पर जो भी कम्युनिटीज़ हैं वो अक्सर सबअर्ब्स में रहती हैं, ऐसे एरियाज में जो आपकी सार्वजनिक सेवाएं हैं उनमें भी हम सुधार लाने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे। So these are the three objectives जो कि इस पर्टिकुलर बिल के तहत एक तरीके से मानी जा रही हैं। नाउ अगर हम बात करें कि क्या ज़रूरत थी इस बिल को लाने की, this is very very crucial. यहाँ पे mister Macron very clearly said कि कुछ ऐसी सोसाइटीज़, कुछ ऐसी कम्युनिटीज़ क्रिएट हो चुकी हैं देश में जो कि एक पैरेलल सोसाइटी खड़ा करना चाहती हैं, एक समानांतर समाज खड़ा करना चाहती हैं, जहाँ पे उन्होंने अपने ही नियम बनाए हुए हैं और जो कि फ्रांस की रिपब्लिक के बनाए हुए नियमों और वैल्यूज़ का यहाँ पे रिस्पेक्ट नहीं कर रही हैं। इसीलिए हमें यहाँ पे islamic separatism को टेक ऑन करने की ज़रूरत है। We need to take on Islamic separatism. अगर आप देखें फ्रांस में जो कट्टरपंथी है वो काफ़ी लंबे समय से चल रही है। Radicalism is on a very very huge high in France, और ये केवल आज की बात नहीं है, लगभग पिछले पाँच साल से रेडिकलिज्म बढ़ता जा रहा है, right. I will give you certain facts over here जिसको देखकर आप काफ़ी ज़्यादा हैरान होंगे। फ्रांस के जो वर्किंग क्लास सबर्ब्स हैं, जहाँ पे उसके आ-, जो मेनली उसके मेजर सिटीज़ के आसपास हैं, फॉर एग्जांपल अगर आपको सबर्ब्स की डेफिनेशन नहीं मालूम तो जैसे दिल्ली में Dwarka is a suburb, right. So इस, इसी तरीके से फ्रांस के जो बड़े-बड़े शहर हैं उनके आसपास सबर्ब्स हैं जहाँ पे वर्किंग क्लास लोग रहते हैं, निवास करते हैं। वो वाले areas they have become the fertile recruiting grounds for the Islamist groups. In fact जो आपकी islamic state है आई एस आई एस, उसका सबसे बड़ा सोर्स ऑफ मिलिटेंट्स कहाँ से आया था? फ्रांस से आया था। मैक्सिमम मिलिटेंट्स जो कि आई एस आई एस ने रिक्रूट किए थे वो फ्रांस से किए थे। यही नहीं, यहाँ पर this was just one scenario. दूसरी चीज़, पिछले पाँच सालों में जितने भी आतंकवादी हमले हुए हैं फ्रांस के ऊपर, उसमें लगभग ढाई सौ से भी ज़्यादा लोग यहाँ पे मर चुके हैं। नाउ इसमें कई सारे हमले हुए हैं। यहाँ पर अगर आप देखें दो हज़ार पंद्रह से ये कहानी स्टार्ट हो जाती है। आपको याद होगा जब ऑफिस ऑफ चार्ली हेब्डो के ऊपर अटैक हुआ था, कई सारे जर्नलिस्ट वहाँ पे मारे गए थे, राइट। इसके बाद उसी साल एक और टेररिस्ट अटैक हुआ था जिसमें एक सौ तीस से भी ज़्यादा लोग मारे गए थे। एक सौ तीस इज द रिपोर्टेड फिगर, जिसमें मास शूटिंग हुई थी। फ्रांस के एक और बड़े शहर में कॉल्ड एज नाइस, फ्रांस का एक शहर है नाइस, जिसमें दो हज़ार सोलह में टेररिस्ट अटैक हुआ था, जिसमें एक आतंकवादी ने एक ट्रक को लोगों के झुंड के बीच में जाके मारा, जिसकी वजह से तीस लोग यहाँ पे मर गए थे। And this was happening on the Bastille Day. Bastille Day also called as the France National Day. And these are just some incidents जो हमने आपके सामने बताए हैं। इसके अलावा कई सारे और ऐसे इंसिडेंट्स हुए हैं फ्रांस में पिछले पाँच साल में, जिसके चलते इवन पब्लिक का जो सेंटिमेंट है that has completely turned against radical Islam. So this is a very very huge problem जो कि आज की डेट में पेरिस फेस कर रहा है। इनफैक्ट अगर हम लेटेस्ट बात करें, अभी सितंबर ट्वेंटी ट्वेंटी की बात है, आखिरी हफ्ते की बात है, दो लोग यहाँ पे सीरियसली इंजर हुए थे, सीरियसली घायल हुए थे in a knife attack near the former office of satirical magazine Charlie Hebdo. और यहाँ पे जिस इंसान को यहाँ पे फ्रांस की अथॉरिटीज ने पकड़ा है, he is a Pakistani immigrant, right. And he वो यहाँ पे बिल्कुल क्लियरली अपने आप को बोलता है कि मैं radical islam को फॉलो करता हूँ, ठीक है। So this is again very very worrisome जो कि यहाँ पे देखने को मिला है। नाउ यहाँ पे ऑब्वियसली अगर आपने बिल के प्रावधानों को देखा सो कहीं कहीं ऐसा लगता है कि कहीं ऐसा ना हो कि जो अथॉरिटीज़ हैं, जो प्रशासन है, वो अपनी पावर का गलत इस्तेमाल ना कर लें। इस चीज़ के लिए यहाँ पे प्रेसिडेंट इमैनुअल मैक्रॉन ने आश्वासन दिया कि हम यहाँ पे कंप्लीट एंटायर मुस्लिम कम्युनिटी को निशाना नहीं बना रहे हैं। We are not targeting the entire Muslim community. In fact उन्होंने कहा कि सरकार काफ़ी लंबे समय से इस प्लान के ऊपर काम कर रही है and we only want to tackle radical Islam. हमें इस्लाम से कोई तकलीफ नहीं, हमें radical islam से तकलीफ है, हमें कट्टरपंथियों से तकलीफ है, ठीक है। फरवरी 2018 से सरकार ने लगभग 212 बार्स और रेस्टोरेंट्स बंद कर दिए हैं, 15 मॉस्क और प्रेयर रूम्स को बंद कर दिया है, 13 एसोसिएशंस को बंद कर दिया है, 11 चिल्ड्रन होम्स को बंद कर दिया है एंड 4 स्कूल्स को ऑलरेडी बंद कर दिया है, right. And now they are saying कि हम केवल यहाँ पे एक कानून लाना चाहते हैं इस चीज़ को और लीगलाइज करने के लिए, राइट। सो यहाँ पर इनफैक्ट अगर आप देखें, मैक्रॉन ने इस चीज़ का आश्वासन भी दिया है कि जो सरकार है it will work closely with the French Council of the Muslim Faith, जो कि एक इलेक्टेड बॉडी है, जो कि यहाँ पे उस पूरे देश में मुस्लिम समुदाय है उनका एक तरीके से प्रतिनिधित्व करती हैं। सो हम उनके साथ मिलकर काम करेंगे, हम अपने आप से काम नहीं करेंगे। और यहाँ पर अगर आप देखें, वहाँ पे मुस्लिम कम्युनिटी की एक बहुत बड़ी मुस्लिम ऑर्गेनाइजेशन है जिसका नाम है, दिस फ्रेंच नेम है, as you can see over here, Musulmans de France, ठीक है। और इनके जो प्रेसिडेंट हैं Anouar Kbibech, this is the person Anouar Kbibech, इन्होंने इमैनुअल मैक्रोन की स्पीच को वेलकम किया है और इन्होंने कहा है कि बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप है जो कि यहाँ पे मैक्रॉन ले रहे हैं। He said at the same time कि थोड़ा सा इनको लेके थोड़ा सा चिंता है कि जो डिसीजंस हैं कहीं आर्बिट्ररी ना हो जाएं, कहीं ऐसा ना हो कि प्रशासन अपनी मर्जी से ही यहाँ पे किसी भी संघ को, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को बंद कर रही है। This is a risk he has very clearly said. और इसी बात पे हम यहाँ पे चर्चा कर सकते हैं कि यहाँ पे फ्रांस को एक बहुत ही थिन लाइन के ऊपर चलना होगा, because there is a thin line separating radicalism and normal Islam. So अगर आप रेडिकलिज्म को टारगेट करना चाहते हैं, what France needs to do, उसके लिए हमें समझना होगा फ्रांस के डेमोग्राफी पैटर्न्स को। अगर आप देखें यहाँ पे फ्रांस में लगभग 55% लोग हैं जो कि क्रिश्चियनिटी को प्रोफेस करते हैं, उसके बाद सेकंड हाईएस्ट जो लोग हैं वो इस्लाम को प्रोफेस करते हैं। वेस्टर्न कंट्रीज में अगर आप देखें, फ्रांस एक ऐसी कंट्री है जहां पे सबसे ज़्यादा लार्जेस्ट नंबर ऑफ मुस्लिम्स पाए जाते हैं, ठीक है। एंड यहाँ पे अगर आप देखें, फ्रांस काफ़ी लंबे समय से कुछ ना कुछ करती रहती है रिगार्डिंग इस्लाम। सो इन्होंने 2010 की ये बात है जब इन्होंने यहाँ पर वेल के ऊपर जो आपका हिजाब रहता है उसको, उसके ऊपर बैन लगाया था कि आप किसी भी तरह की फेस कवरिंग इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं इन पब्लिक एरियाज। स्कूल्स में इन्होंने बंद किया एंड सो ऑन, ठीक है। तब से लेके अब तक एक तरीके से यहाँ पे फ्रेंच के जो मुस्लिम्स हैं, फ्रेंच मुस्लिम्स हैं, उनको लगता है कि हमारा सामाजिक और आर्थिक तौर पे कहीं ना कहीं बहिष्कार हो रहा है, राइट। सो।
इस चीज़ की परसेप्शन को मेंटेन करना बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रांस के लिए। Now they are doing something which is the need of the hour. Radical Islam को हटाना इंपॉर्टेंट है, लेकिन इसके चलते जो उनके नॉर्मल मुस्लिम लोग हैं उनको यहाँ पे ऐसा नहीं लगना चाहिए कि कहीं ना कहीं हमारे खिलाफ ये कानून लाया गया है, ठीक है। So the bill therefore risks escalating tensions between the Muslim groups in France and the authorities. That is why it is very very important कि फ्रांस को यहाँ पे बहुत ही केयरफुली मूव ऑन करना होगा सो दैट ऐसा कोई बैकलैश, ऐसा कोई नया प्रॉब्लम यहाँ पे खड़ा ना हो जाए because of this particular bill. This is very very sensitive over here. Now finally अगर आप देखें, कुछ एक्सपर्ट्स का ये मानना है, इस पर्टिकुलर बिल का विश्लेषण करते हुए कुछ एक्सपर्ट्स ने ये कहा है कि फ्रेंच सॉरी फ्रांस बेसिकली अपने लिए एक नया ब्रांड ऑफ इस्लाम लाने की कोशिश कर रहा है। तो उन्होंने कहा कि सऊदी अरेबिया भी ला चुका है ऑलरेडी एक Saudi version of Islam, Turkey भी कर चुका है, इवन चाइना भी कर चुका है, जहां पर वो अपने इस्लाम को सिनिसाइज करने की कोशिश कर रहे हैं। सिनिसाइज यानी कि उसको एक तरीके से बुद्धिज्म की फॉर्म देने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। लेकिन फ़र्क क्या है कि इन तीनों कंट्रीज ने ये करने के लिए कोई कानून नहीं लाया। सो एक्सपर्ट्स कहीं ना कहीं मानते हैं कि France being a civilized society, being a democratic government, वो यहाँ पर क्योंकि जवाबदेह है लोगों को, इसीलिए वो ऐसा करने के लिए कानून ला रही है, which is again a very very good thing, ठीक है। सो मैक्रॉन का जो नया बिल है, एक्सपर्ट्स का ये मानना है it is aimed at creating a French Islam, which is not wrong to a certain extent, ठीक है। नाउ हमारी डिस्कशन यहीं पे समाप्त होती है। कई सारे पॉइंट्स हमने इस पर्टिकुलर वीडियो में डिस्कस किए। मेरी आपसे दरख्वास्त है कि आप हमें कमेंट सेक्शन में बताइए आप क्या सोचते हैं इस पर्टिकुलर नए बिल के बारे में, and also tell us about कि आप इस पर्टिकुलर एक्सपर्ट ओपिनियन के बारे में क्या मानते हैं। On that note, I take your leave. Thank you for listening. Stay tuned and stay safe.